आप लोगों ने फास्टैग के बारे में सुना होगा, क्योंकि अभी हाल ही में सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने इसे अनिवार्य कर दिया है। किसे? फास्टैग को। यानी कि अब आपको गाड़ी अगर चलानी होगी तो आपको इस तरह का फास्टैग लेना अनिवार्य होगा। ये किस तरह से काम करता है आप लोग देखिए। आप लोग देखेंगे कि इसे अगर आपने ले लिया होगा तो आपने अपनी विंड स्क्रीन यानी कि सामने की स्क्रीन पर लगा रखा होगा। यहाँ आप समझ रहे हैं, जब भी आप लोग टोल प्लाजा से गुजरेंगे तो सामने आप देखते होंगे कि एक सेंसर कैमरा लगा होगा, वो इसे एक तरह से स्कैन करेगा और जितना भी वहाँ का टैक्स होगा उसे काट लिया जाएगा आपके अकाउंट से। या फिर आप में से अधिकतर लोग अगर मेट्रो का मेट्रो गए होंगे, कभी सफ़र किया होगा, तो आप देखते होंगे कि आपके पास एक कार्ड रहता है, आप उसका उपयोग करते हैं और चले जाते हैं। या फिर आप लोगों ने कहीं अगर आप लोग कैंटीन में जाते हैं और इस तरह की अगर आपके यहाँ सुविधा होती होगी कि आप उस कार्ड को रिचार्ज करवा लेते हैं और जब भी जाते हैं तो कैंटीन में खाना खाते हैं या कुछ और लेते हैं, तो आप लोग वहाँ भी कार्ड का उपयोग करते रहते हैं। एक तरह से आप कहिए कि इसमें चिप्स ही लगी रहती है, आप समझ रहे हैं कि जो स्कैन कर लेती है वो एक तरह से आपका जो भी रहता है काम हो जाता है। ठीक है, इसके बारे में अगर बात करें तो हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे जो भी सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय है, इसने फैसला लिया है कि राष्ट्रीय राजमार्ग पर शुल्क संग्रह यानी कि प्लाज प्लाजा की सभी लेन को 15 फरवरी या फिर 16 फरवरी 2021 की आधी रात से शुल्क प्लाजा की फास्टैग लेन के रूप में घोषित कर दिया गया है। आप समझ रहे हैं कि अगर आपको 15 से 16 फरवरी से अगर आपको सफ़र करना है तो ये अनिवार्य हो चुका है। अगर आप लोग इसका उल्लंघन करते हैं तो जो टैक्स होगा उससे दुगना टैक्स आप लोगों को भरना होगा। तो अगर नहीं लिया है तो आप लोग ले भी लीजिए। राष्ट्रीय राजमार्ग शुल्क नियम 2008 के अनुसार कोई भी वाहन जिसमें फास्टैग नहीं लगा हुआ है अथवा जिस वाहन जिस वाहन में वैध कार्यात्मक फास्टैग नहीं है, उसे शुल्क प्लाजा में प्रवेश करने पर उस श्रेणी के लिए निर्धारित शुल्क का दुगना शुल्क के बराबर की राशि का भुगतान करना होगा। सीधा सा कहने का मतलब इतना है कि अभी अगर आप लोगों को सौ रुपया देना पड़ रहा था टैक्स, तो आपको दुगना देना पड़ेगा अगर इसका आप लोग उल्लंघन करते हैं तो। समझ रहे हैं आप लोग? भारत सरकार के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने यह भी घोषणा की है कि डिजिटल मोड के माध्यम से शुल्क भुगतान को बढ़ावा देने और प्रतीक्षा समय और ईंधन की खपत को कम करने और शुल्क प्लाजा के माध्यम से एक आसान और निर्बाध मार्ग प्रदान करने हेतु ये व्यवस्था की गई है। क्योंकि आपने देखा होगा कि अगर आप जाते थे तो बहुत लंबी लाइनें लगी रहती थी, आपको बहुत टाइम इंतजार भी करना पड़ता था और फिर ये इंतजार की छोड़िए आप लोग, आपका ईंधन भी खत्म होता रहता था और ईंधन होता था रहता था, रुक रहे हैं, आप देखते हैं हजारों ट्रक खड़े हुए हैं।
तो पर्यावरण को भी नुकसान होता था, समझ रहे हैं आप लोग, टाइम की भी एक तरह से बर्बाद होता था। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए ये निर्णय लिया गया है। अगर बात करें हम लोग फास्टैग के बारे में तो फास्टैग एक रेडियो फ्रिक्वेंसी पहचान स्टिकर है जो वाहन की विंड स्क्रीन पर यानी कि सामने वाली स्क्रीन पर लगाया जाएगा। यहाँ आप लोगों को दिखाया भी ना इस तरह से, ठीक है। और सामने सेंसर होगा जो एक तरह से इसका स्कैन करेगा और उसमें से आपका जो भी टैक्स होगा उसे निकाल लेगा, समझ रहे हैं आप लोग। जब भी कोई वाहन टोल प्लाजा से गुजरता है तो वहाँ लगे हुए स्कैनर वाहन के विंड स्क्रीन पर लगे हुए फास्टैग को स्कैन कर लेते हैं और टोल शुल्क की पेमेंट डिजिटली हो जाती है, यानी कि पेमेंट हो जाता है। इस टैग की वजह से टोल बूथ पर रुकने की ज़रूरत नहीं होती है, यानी कि आप लोगों को थोड़ा स्लो करना होगा और जैसे ही स्कैन करेगी आप लोग आगे बढ़ सकते हैं आराम से। आप लोगों को अभी देखते होंगे कि आप लोग खड़े रहते थे, पर्ची कटवाते थे, ये व्यवस्था खत्म हो जाएगी, ठीक है। इसके भुगतान का माध्यम national electronic toll collection programme के तरीके से होता है। National payment corporation of India भुगतान राशि लेती है। और एक बात और समझिए आप लोग कि आज के समय में सबसे अगर कीमत कुछ है तो आपका समय है, समझ रहे हैं आप लोग। तो बहुत कुछ पैसा मायने नहीं रखता है, समय बहुत कुछ मायने रखता है। याद रहे कि फास्टैग की शुरुआत 2016 में की गई थी और चार बैंकों ने उस साल सामूहिक रूप से एक लाख फास्टैग जारी भी किए थे, ठीक है। नवंबर 2020 में भारत सरकार के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने अधिसूचना जारी कर 1 जनवरी 2021 से पुराने वाहनों या फिर 1 दिसंबर 2017 से पहले के वाहनों के लिए भी फास्टैग को अनिवार्य कर दिया था। विश्व के अनेक राजमार्गों पर टोल के भुगतान के लिए त्वरित, सुगम और नकद रहित व्यवस्था के रूप में इलेक्ट्रॉनिक टोल का इस्तेमाल किया जा रहा है और ऐसा पहला टोल प्लाजा नॉर्वे में सन 1986 में शुरू किया गया था। तो आप समझ सकते हैं कि हम लोग नॉर्वे से कितने पीछे हैं, यानी कि जो काम आप समझिए कि 1986 में नॉर्वे में हो चुका था वो हमारे यहाँ आजकल हो रहा है, समझ रहे हैं आप लोग। इस नियम के बारे में भी याद रखिए, इससे भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में भी डायरेक्ट पूछ लेता है। और वैसे भी इस तरह की टॉपिक आपकी परीक्षाओं को छोड़िए, अगर आप भारत में रह रहे हैं, आप लोग कार का यूज करते हैं या और भी किसी वाहन का, तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए सामान्य जानकारी के बारे में। केंद्रीय मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी, केंद्रीय मोटर वाहन नियम उन्नीस सौ नवासी के अनुसार 1 दिसंबर 2017 से नए चार पहिया वाहनों के पंजीकरण के लिए फास्टैग को अनिवार्य किया गया है। और इसके अलावा परिवहन वाहनों के फिटनेस प्रमाण पत्र के लिए संबंधित वाहन का फास्टैग जरूरी है। राष्ट्रीय परमिट वाले वाहनों के लिए फास्टैग को 1 अक्टूबर उन्नीस दो हज़ार उन्नीस से अनिवार्य किया गया है। और नए तीसरे पक्ष बीमा के लिए भी वैध वैध फास्टैग को अनिवार्य किया गया है। यह एक अप्रैल 2021 से लागू होगा। अब आपके मन में आते हैं कि सवाल इस तरह का सवाल भी आ रहा होगा कि आखिर इससे फायदा क्या रहेगा। बिना फायदा के तो आप लोग कोई काम भी नहीं करते हैं, तो आखिर इसके फायदे भी तो होना चाहिए। तो इसके फायदे ये हैं, यानी कि इसका प्रॉफिट या लाभ ये है कि फास्टैग रहने से लोगों को टोल प्लाजा पर पेमेंट के लिए रुकना नहीं पड़ता है। अगर आप इसका उपयोग करते हैं, आपकी विंड स्क्रीन पर लगा रहेगा, आपकी नहीं मतलब कहने का मतलब है कि आपकी गाड़ी की, तो आप लोगों को रुकना भी नहीं पड़ेगा, आपको पर्ची भी नहीं कटवानी पड़ेगी। समझ रहे हैं आप लोग? टोल अपने आप कट जाएगा, जिससे समय और ईंधन आदि की बचत होती है। आप जहां से भी गुजरेंगे आराम से पेमेंट हो जाएगा, ठीक है। इससे लंबे जाम से भी बचा जा सकता है। अभी आप लोग देख रहे थे कि कितनी लंबी लाइनें लगा करती थी, तो इससे भी बचा जा सकता है। डिजिटल भुगतान को बढ़ावा मिलेगा। आप लोग सुनते रहते हैं, हमारे प्रधानमंत्री कहते रहते हैं डिजिटल इंडिया, तो उसको भी बढ़ावा मिलेगा। सड़कों पर चलने वाले वाहनों की सटीक संख्या का पता भी चल सकेगा। और एक बात और याद रखिए, इसमें आप लोग जोड़ सकते हैं कि आप लोग पर्यावरण को नुकसान भी कम पहुंचेगा, यानी कि पर्यावरण प्रदूषण भी कम आप एक तरह से समझिए होगा। क्योंकि अभी आप समझिए कि संख्या कितनी गाड़ियां खड़ी रहती थी, तो उनमें से कई लोग क्या करते थे कि अपने गाड़ियों को चालू हुई रखा करते थे, समझ रहे हैं? तो इनसे भी मुक्ति एक तरह से मिल सकेगी। यही कहानी है आपकी फास्टैग की। इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आपको होना भी चाहिए। इसमें यह भी कहा जा रहा है कि नए वाहन जो भी मालिक खरीदेगा, आप समझिए कि अगर आप नए वाहन खरीदते हैं तो इसमें आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। जिस समय आप लोग रजिस्ट्रेशन खरीदेंगे उसी समय रजिस्ट्रेशन के समय से पहले ही उपलब्ध हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। फिर आपको आगे रिचार्ज करवाते रहना होगा। प्रॉब्लम है उन लोगों के लिए जो पुराने वाहन रखे हुए हैं, तो उनके लिए एक बात याद रखिए, आप किसी भी पावर, माफ़ करिए, पॉइंट ऑफ सेल से खरीद सकते हैं। जो Bank एक तरह से आप समझिए कि दे रहा होगा, इन्हें वहाँ से आप लोग खरीद सकते हैं, ठीक है। या फिर ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। वैसे समय समय पर आपको रिचार्ज करवाते रहना होगा। आप देखिए पेटीएम भी एक तरह से इन्हें देने लगा है, तो वहाँ से भी आप लोग आराम से ले सकते हैं, ठीक है। और इस तरह की सुविधा मुझे लगती है कि सभी के पास होना अच्छी बात है। सबसे बड़ी बात है कि समय की कीमत बहुत ज़्यादा है, मैं बार-बार बोल रहा हूँ, समय से ज़्यादा कुछ भी नहीं है, तो काफ़ी समय की बचत भी होगी आपके लिए, ठीक है। तो इनके बारे में याद रखिए यही है सब।